एक दिन सुंदरबन में ज़ोर ज़ोर से लाउड स्पीकर पर नट्टू बंदर चिल्ला रहा था, सुनो सुनो सुनो, सभी जंगल वासियों को सूचित किया जाता है कि कल हमारे सुंदरवन में गाने की प्रतियोगिता है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग आकर इस प्रतियोगिता में भाग लें। फिर वह इनामों की घोषणा करने लगा। तीसरा इनाम जो जीतेगा, उसे जंगल किनारे शहर की सड़क तक जाकर इंसानों की नगरी में घूमने का मौका मिलेगा। दूसरा इनाम है शहर में जाकर अपनी मनपसंद चीज़ उठाकर लाना। और सबसे खास पहला इनाम है शहर में एक महीने तक रहने और खाने की सुविधा। यह सब सुनते ही सभी जानवर खुशी से झूमने लगे। हर कोई कहता, मैं पहला इनाम जीतूँगा। नहीं, मैं पहला इनाम जीतूँगा। मुझे शहर देखने की बड़ी इच्छा है। बस फिर क्या था, सुंदरवन में हर जगह गाने की, चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी। कोई सा बोलता तो कोई पा बोलता, पर कोई भी पीछे नहीं रहना चाहता था। इसलिए रात भर सभी ने सुर लगाए। बस फिर क्या था, सुबह होते होते आधों के गले खराब हो गए। आधे जो रात भर नहीं सोए थे वह सुबह सो गए। फिर रहे सहे जानवर प्रतियोगिता में पहुँचे। नट्टू बंदर ने अपने माइक को संभाला और कहने लगा, हेलो हेलो हेलो। सभी जानवरों ने अपनी अपनी जगह पकड़ ली। अब बंदर ने घोषणा की, हम अपने जजों का स्वागत करते हैं। सबसे पहले ताली बजाइए छम छम लोमड़ी के लिए। यह जंगल में नाच सिखाती है और सबको उंगलियों पे नचाना भी। दूसरी जज है माधुरी कोयल। यह अपने सुरीले स्वर लगाकर सबको गाना सिखाती हैं। तीसरी जज है नैना देवी हिरनी, जो सभी को मटक मटक कर चलना सिखाती है। अब हमने आपको सभी का परिचय दे दिया है, तो फिर चलो मिलकर प्रतियोगिता को आगे बढ़ाएं। फिर शुरू हुई प्रतियोगिता। सबसे पहले मोती गधा आया और उसने अपना अलाप लगाया। सभी ने अपने कान बंद कर लिए। फिर क्या था, रामू भालू आया और गधे को खींचता हुआ मंच से नीचे ले आया। अब दूसरा गायक कामिनी मिंडकी, फिर वह गाने लगी। अब गप्पू कौवा आया, उसने सुर लगाया। उसके बाद सांप की बारी आई, उसने अपना हुनर दिखाया। अब भौरे ने गुनगुनाना शुरू किया। उसके बाद शेर मंच पर धम धम करता हुआ आया और चिल्लाने लगा।
फिर अंत में आया हरिराम तोता। जैसे ही उसने गाना गाया, सभी लोग खुद को रोक नहीं पाए और नाचने लगे।
आजा गोरे हाँ Aaja Chhore Nacho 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 नाचो वीर नाचो।
फिर सब खूब झूमे और सारा जंगल आवाज़ों से गूंज रहा था। सभी उसकी तारीफ़ करते नहीं थक रहे थे। अब आई इनाम देने की बारी। अब आई छम छम लोमड़ी। बोली, तीसरा इनाम जाता है गब्बर शेर को, क्योंकि उसकी आवाज़ सुनकर सारा जंगल डर गया। फिर मटकते मटकते नैना देवी आई और उन्होंने दूसरे इनाम की घोषणा की। दूसरा इनाम जाता है मोती गधे को। उसकी आवाज़ इतनी कर्कश थी कि उसे स्टेज से उतारना पड़ा। गधा खुशी से चिल्लाने लगा। सभी ने उसको चुप करने के लिए कहा। अब माधुरी कोयल ने घोषणा की, पहला इनाम जाता है सबको नचाने वाले हरिराम तोते को। और सभी खुशी से तालियाँ बजाने लगे। सभी ने अपना अपना इनाम लिया और अगले दिन तीनों अपना इनाम लेने शहर की तरफ़ चल पड़े। तीसरा इनाम जीतने वाले बब्बर शेर के साथ दो जिराफ पुलिस भी गई। अब शेर शहर की सड़क में जाकर इंसानों की नगरी में घूमने जा रहा था। तभी उसे देखकर सारे इंसान चिल्लाने लगे, भागो भागो, शेर आ गया। और शेर दहाड़ने लगा। फिर दोनों जिराफों ने शेर को पकड़ा और वापस जंगल ले आए और बोले, बस यही था तुम्हारा इनाम, अब वापस चलो। अब आई दूसरा इनाम जीतने वाले मोती गधे की बारी। वो मस्ती के साथ शहर में गया और अपनी पसंद की चीज़ को ढूँढने लगा। फिर उसकी नज़र एक सब्जी वाले पर पड़ी। वहाँ से उसने गोभी उठाई और लेकर वापस आ रहा था। तभी ज़ोर से एक डंडा पीछे लगा और गधा चिल्लाया, उई माँ! और वह भागता हुआ तेज़ी से जंगल की तरफ़ दौड़ा और बोला, भगवान बचाए ऐसे इनाम से। अब आई हरिराम तोते की बारी। उसे शहर में रहने वाले सेठ गरीब चंद्र चूहे के पास भेजा गया। उसने हरिराम के रहने की पूरी व्यवस्था की थी। फिर आराम से हरिराम शहर में मज़े लेने लगा। पर एक दिन हरिराम लालच में दूसरे इंसान की छत पर जाकर बैठ गया। वहाँ पर जाल बिछा था और हरिराम फंस गया। इंसान आया और उसे पिंजरे में बंद करके चला गया। फिर हरिराम अफसोस करने लगा कि उसका जंगल ज़्यादा अच्छा था, वहाँ खुली हवा थी, कहीं भी घूम सकते थे, पर अब तो एक ही जगह पे बंधा हूँ। ये शहर रहने के लिए इतनी अच्छी भी जगह नहीं है। अब वह पिंजरे में उदास बैठकर एक ही गाना गाता है।
क्या से क्या हो गया बेवफा। तेरे प्यार।